प्रेगनेंसी के अंदर मैं कुछ प्रॉब्लम्स फेस कर रही हूँ, जैसे कि गले में जलन की समस्या होना, पेट में मरोड़े आना और कुछ अंगों में कालेपन को लेकर। हे गाइज, अगर इस तरीके की क्वेरीज आपकी है, बिल्कुल सही वीडियो पे आए हो। यहाँ हर एक पॉइंट के ऊपर बातें होंगी जिससे आपका डाउट क्लियर होगा। सबसे पहले वीडियो के अंदर ओल्ड वाइफ्स की बातों को हाईलाइट किया जाएगा, जिससे आपको एक फैक्ट की जानकारी होगी और आप बिल्कुल भी कहीं पे भी मिथ के बारे में नहीं सोच पाओगे कि ये जो मिथ है इसका क्या है क्या नहीं है, जो भी कनेक्शन है। साथ में मैं ये ज़रूर बताऊंगी कि ये तीनों पॉइंट जो है मुझ में सच हुए थे जो ओल्ड वाइफ्स ने बताए थे। गाइज, अगर कुछ बात की जाए Prime Mom चैनल की, तो इस चैनल ने अप्रॉक्स पाँच लाख सब्सक्राइबर अब तक गेन कर लिए हैं और साथ ही साथ में सेवन करोड़ व्यूज़ भी। सो आप सबका वेरी वेरी thank you. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं गाइज। मैं आप सबके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार आए चैनल पे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल को। यहाँ पे बात करते हैं इस पॉइंट के ऊपर कि आखिर गले में जो जलन की समस्या है वो कब से शुरू होती है और क्यों होती है। देखिए, सबसे पहली बात, गले में जलन की समस्या आपको छठे या सातवें महीने के बाद हो सकती है। और अगर साथ में फिर से बात करते हैं क्यों होती है, पेट में कुछ दिक्कतें आ जाना, कह सकते हैं कि खाना ठीक से डाइजेस्ट नहीं होना, अप्रॉक्स इसी बात को हमेशा लिया जाता है कि जिस वजह से गले में जलन की समस्या होती है। और अगर आप मॉर्निंग के समय में सुबह-सुबह उठकर, अ, जूस नहीं लेती हैं या पानी से या फिर कोई नींबू का शरबत या किसी तरह का फ्रूट वगैरह अगर आप सुबह-सुबह लेती हैं तो गले में जलन की समस्या नहीं होगी। लेकिन सुबह-सुबह में कोई तीखी सब्जी खाती हैं या हरा मिर्च की ही क्यों नहीं, सब्जी में हरा मिर्च भी डालते हैं, रेड वाले मिर्च भी डालते हैं, तो किसी भी मिर्च की सब्जी आप खाओगे ना तो गले में जलन की समस्या ज़्यादा होने लगती है। मिर्च का जो अमाउंट है ना वो बहुत कम रखिए प्रेगनेंसी में, खासकर तब जब आपको गले में जलन की समस्या होती है। देखिए, सभी लेडीज़ को ये प्रॉब्लम नहीं होती है, किसी-किसी को ही होती है। सेकेंड पॉइंट हमारा होने वाला है पेट में दर्द होना या मरोड़े आना। ये देखिए, प्रेगनेंसी के अंदर तो बहुत बार पेट में दर्द होते हैं, ये अलग-अलग कारणों से होते हैं, लेकिन यहाँ हमारा टॉपिक होने वाला है डाइजेशन को लेकर। आप प्रेगनेंसी के अंदर डाइट बहुत अच्छी ले रहे हैं, ये इस बात को मैं समझ पा रही हूँ, लेकिन साथ ही साथ में प्रॉब्लम तब आती है जब आपका डाइजेशन प्रॉपर वे में नहीं होता है। इसका सबसे बड़ा एक ही कारण है कि आपको अपनी प्रेगनेंसी के अंदर एक्टिव रहना है। सुबह शाम आधा घंटा या चालीस मिनट सुबह में टहलिए, शाम को टहलिए, घर में भी कभी भी बेड बिस्तर पे मत पड़े रहिए। देखिए, आप प्रेग्नेंट हैं, आप बीमार नहीं हैं। बहुत लोग आपको बोल के जाएंगे आराम करो, आराम करो, आराम करो, आराम करो। ये क्या तरीका हुई?
मतलब कि मैं तो किसी भी प्रेग्नेंट लेडी को देखती हूँ, अगर उसको प्रेगनेंसी में कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है, प्रेगनेंसी स्मूथ चल रही है, मैं हमेशा उसे बोलती हूँ कि हमेशा एक्टिव रहो। जब एक बार डिलीवरी हो जाएगी तो लेजी हो जाना, लेकिन अभी जो समय है ना, नॉर्मल डिलीवरी की तैयारी ऐसे ही होती है प्रेगनेंसी में, हमेशा आप एक्टिव रहिए, जिससे पूरे शरीर में ब्लड का फ्लो कंटिन्यू रहेगा और बच्चा भी इससे हेल्दी होता है। बच्चे को भी सही समय पे जो ऑक्सीजन होती है, खून पानी जिस चीज़ की ज़रूरत होती है, वो मिलते रहता है। कब? जब माँ एक्टिव होती है, सुबह शाम चलना, दिन में भी चलना, उठना बैठना, एक्टिविटी मेंटेन करना, अच्छे अच्छे बुक्स पढ़ना प्रेगनेंसी के अंदर, ये कुछ अच्छी आदतें डालने से होती है। थर्ड पॉइंट के ऊपर बात करते हैं, जिन अंगों से आप बच्चे को दूध पिलाओगे इनमें कालापन होना, ये प्रेगनेंसी के दूसरे या तीसरे महीने से आपको नजर आ सकती है। हालांकि इस चीज़ को लेकर डॉक्टर के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये जस्ट एक Symptoms है। ये लगभग मेलानिन बढ़ने के कारण सभी महिलाओं में होती है। इन अंगों में दर्द होना, भारीपन होना, स्वेलिंग होना बहुत कॉमन है। समय से पहले थोड़े-थोड़े दूध आना, ये सब कुछ लगभग सभी के साथ होती है चीज़ें। तो इसलिए डरिए नहीं, कुछ और मत सोचिए, प्रेगनेंसी सही चल रही है, सब कुछ बेहतर है, बस ज़रूरत है आपको एक अच्छे डाइट लेने की। मिलती हूँ आप सबसे मैं कल की नई वीडियो में। मुझे कमेंट करके बताइए ये तीन प्रॉब्लम में से कौन सी प्रॉब्लम से आप ज़्यादा परेशान हैं। मिलती हूँ कल की वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.